सर्गुजा पुलिस का साइबर अपरात के विरूद ऑपरेशन साइबर क्लीन लगतार जारी ठगी के मामले में बिहार शेकपुरा से एक नाबालिक सहित नौ अंतरराश्ट ठग गिरफतार सर्गुजा पुलिस सद्यक्षि श्रीमती भावना गुपता के नित्रित्व में ऑपरेशन साइबर क्लीन को फिर से मिली सफलता लाख रुपए के एनाम का जासा देकर ठगी करने वाला बिहार का अंतरराज गिरो शेकपुरा से गिरफतार बिहार में 48 घंटे कैम कर आरुपियों को गिरफतार करने में टीम साबर क्लीन को मिली सफलता मीशो कंपनी के नाम पर 25 लाख का इनाम दिये जाने का जासा देकर खुल राशी 54 लाख 3580 रुपए की हुई थी ठगी साइबर सेल सरगुजा और सीतापुर पुलिस थाना की संयूप टीम ने दिया ओपरेशन को अंजाम देश के विमिन राजियों में कई घटनाओं को अंजाम देने वाले ठगों पर सरगुजा पुलिस का शिकंजा आरोपियों से 20 नग मुबाइल परजी परीजय पत्र के माधियम से जारी 50 के मलगलग कंपनियों के 15 नग एटियम और एक लाख रुपए से अधिक की राशी आरोपियों के खाता से होल्ड कर आए गया है इवं 11,300 रुपए नगत बरामत किया गया है रिपोट अर्विन कुमार इसमें मैं कुद्ध अपना कलीम खान और विजय सिंग के साथ 17 लोगों को मैं शेकपूरा बिहार लेके गया था और वहां 48 गंटे तक क्यांप करके रहेट किये थे अलग अलग जगाओं पर नौ लोगों को हमने गरफता किया उसमें एक नबालिक भी था और 20 मोबाइल और 50 सिंकार 15 एटीम और लगबग 11,000 के आसपास नगत बरामाद किये थे और कुछ सिंकार 50 सिंकार के आसपास हमने टेलिकॉम कम्यूनिकेशन के मिनिस्ट्री को लिख के उसको ब्लॉग भी करवाए और करवाने के लिए लिटर लिखे थे तो लगाचार साइ अब आरोपियों को पकड़ा जाएगा अभी नौ आरोपियों को पकड़ा है और उसमें एक नावाले को बिहार शेक्पुरा जिबाता